आज की क्लास थोड़ी खास है इंग्लिश की आज की क्लास है और इसको हम क्लास ना कहें कांसलिंग कहें तो जाना बेहतर होगा क्यों मैं आज ये क्लास लेकर के आया हूँ क्योंकि हमारे 2020-2021 सेशन के लिए तो 9th और 10th क्लास के जो एक्जाम्स होंगे क्यों किया गया है हम सब को पता है कि हम सब लोग एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जो हम सब के लिए बहुत जादा चैलेंजिंग है बहुत जादा डिमांडिंग है हमसे बहुत सारा ऐसा काम करवाया जा रहा है या हमें करना पढ़ रहा है जो नहीं करना चाहते तो उसके इस सिरीज में पहला जो हमने लेक्चर निकाला है यह दूसरा लेक्चर है इस फॉर इंग्लिश में हम देखते हैं कि हमारा कितना स्लेबस कम हुआ है और उसके कम होने का असर कितना पड़ा है हमारे टोटल जो करीगुलम जो हमने अभी तक किया है आगे इसमें हम दो और लेक करते हैं और उस पर शुरूर करते हैं काम सिने मुद्धे पर आते हैं इसी वीड को पूरा देखिए इस section पूरा देखिए ये जो लेक्शन है ये आपके बहुत साने doubts clear कर सकता है per their a और देखते हैं समझते हैं हम लोग की क्या क्या बदलावाया है सबसे पहले लिटरेचर क्लास 9-10 2020-2021 सेशन के लिए हम त्यारी कर रहे हैं हमारा रिवाइज स्लेबस हमारा जैसा कि हम कुशन पेपरवाइज दिखेंगे सबसे पहला मेरा होता है सेक्शन एग जिसके अदर कॉम्प्रिहेंशन आज कीजिएगा कॉम्प्रिहेंशन रीडिंग का एक सेक्शन होता है दो टॉपिक्स होते हैं बारह नंबर और आठ नंबर के दो यह एक्सराइज होते हैं इसमें कोई भी बदलाव नहीं है जाने सब्ध कीजिए आपका पैटर्न वही रहेगा को अब अब भी सेक्षिन एज्छन के बारे में बात करते हैं कि जिसमें & Tradition है जो है पहरा वाला स्क्षिन के वारवारे बात करते हैं मैं जुबं साथ हमारा 30 marks का होता है, इसके अंदर से तीन चीज़े हैं, तीन चीज़ों में सबसे पहला जो मैं बताना चाहता हूं, वह है यूज ऑपैसिव वॉइस, एक नहीं आ रहा है, नमबर तू, प्रिपोजिशन, नहीं आ रहा है, अब ये मैं एक्स्प्रें करता हूं आपको, इसके पूरे तरीके से, प्रित में, था रहा है और नमबर तू, रहा है, अब हम, प्रित मेंags करते हैं वह हूं एक और अड रिप दिन सबसे यिसज़ուए आपने बाने का क्वार के पिछाए कम वह जीज़ों करते हैं एक्ट वोईस्म दिया जाता है, उसको पैसी वोईस्मे स्कॉनुअ करने वाला यह कुश्यन नहीं आएगा, इसके बदले कुछ और कुछ अर प्रॉशन आ सकता है, पॉपजिशंख दॉपनी प्रॉपजिशं पॉपजिशं के लिए पॉपजीशन के लिए नहीं आए, यह पढ़ते चले आएं इसके बिना आप सेंटेंस हम नहीं बना सकते हैं यह नहीं आए इसका बहुत जादा असर हमारे एक्जाम पर नहीं पढ़ने वादा है So that's about it and next हम लोग बात करते हैं लिटरेचर Section C यह हमारा लिटरेचर जिसमें आपको दो बुख दीवनी हैं एक book का नाम beehive है और दूसरे का नाम moment है तोटल शेचे चीजे नहीं आ रही है इसमें से देख लीजे सबसे पहले अगर मैं beehive के बारे बार करनू so beehive book मैं सबसे पहला जो नहीं आ रहा है that is the Lake Isle of Innistory यह मैं आपको बुक से ही दिखा देता हूं सीधा So, The Lake Isle of An Esprit Section No.4 का पोएम है यह नहीं आ रही है उसके बाद The Snake and the Mirror No.5 का स्टोरी है यह यह भी नहीं आ रही है No.5 का The Snake and the Mirror उसके बाद Next पेज पर Section 7 का The Duck and the Cumberoo पोएम नहीं आ रही है 7th section में जो पोएम है वो नहीं आ रही है उसके लाभा Kathmandu is another one 10th का जो स्टोरी है वो नहीं आ रही है So, यह चार चीजें डिलीट हो गई है आपके इसमें से And second one if I talk about then This one, Moments, if the book इसमें से Iswaran the Storyteller Story No.3 And Story No.9 Iswaran the Storyteller and The Accidented Tourist यह दो चीजें नाइन स्टैंडर की हैं जो उसमें नहीं आ रही है So, that's about it देख लीजे आप फिर से भ्यान से समझ दीजें बहुत जादा चेंजेस का इसमें अनुतर पढ़ता नहीं है हमें साथ बस यह पांच स्टोरीज हां यह मैं माल सबता हूं कि यह दो स्टोरीज और यह दो कोएम दो कोएम और चार स्टोरीज से बहुत जादा फ़र्क पढ़ने नहीं वाला है इस यह दो कोएम के बढ़ा का यक्व स्टोरीज से फ्रम करों पढ़ा है नहीं करने का है यह देखिए यह वही लिस्ट है जिस लिस्ट को मैंने आपके साइट को नोट कर लीजिए www.cbseacademic.nic.in इस साइट पर चले जाएगा और यहाँ पर आपको जो लेटेस्ट जो चीजें को मैं आपको बता रहा हूं कि मैं ऐसी का रेफरेंस लेकर के बता रहा हूं साइट पर चले जाएए साइट पर जाकर के आपको एक blue ग्रीन रेड कलर का एक bulletin box दिखेगा उसी के अंदर में यह चीजें आपको मिल जाएंगे revised syllabus for session 2020-2021 करके होगा 9-12 सारे subjects आप महां से download कर सकते हैं और अपने लिए reference के लिए लिख भी सकते हैं so that's about it यह तो बताने वाली बार www.cpscacademic.nic.in cpsc सको पता है so यह आप लो कर लीजे अच्छा रहे गाया यह reference के लिए plan बना कर के time करते हैं तो ज्यादा मजाता है use a passive voice इसमें भी नहीं है then again clauses clauses, term, adverb, time relative, clauses of condition and time relative यह सब चीजे नहीं है इसके अंदर में then once again prepositions नहीं है लेकिन जैसा कि मैंने बताया prepositions बहुत जरूरी है so that's about it then we have जो chapter जो डिलीट हुए है so आप लो देख ही जिएकर लिटरेचर में दो किताबे आपकी फिर्स प्लाइट और footmen's without feet so first flight मेंसे how to tell wild animals is a poem यह नहीं आ रहा है trees again is a poem यह नहीं आ रहा है fog is also a poem यह नहीं आ रहा है which was the author, यह एक story है नहीं आ रहा है for Ann Gregory, I don't remember it's a story, I mean the midnight visitor this is a story a story है the midnight visitor यह नहीं है lucky, मैं अभी जी का video बनाने जा रहा था so a question of trust यह भी नहीं है the book that saved the world save the earth यह ही थी, मतलब यह 8 chapters आपकी literature में कम हो रहे है एक चीज़ वो miss out कर गया है 9th class वालों के लिए letter on a situation so for class night sorry for a marker so class night में letter to editor means letter on a situation नहीं आएगा नहीं आएगा दूसरा descriptive paragraph on a place or an event so paragraph writing free writing नहीं आएगा यह दो चीज़े लिखने के लिए नहीं आएगी so it could be possible notice नोटेस पिछले साली कट गया था so notice हमारा शायद नहीं है so इक पर आप लोग फिर भी इस चीज़ पर confirm कर ली जाएगा notice पिछले session में नहीं था इस session में लिखा नहीं गया है so I'm sure कि यह चीज़ नहीं है excuse me so यही साली चीज़े है बस आप लोग बहुत जादा असर इस बात का नहीं पढ़ रहा है कि कितना हमारा slivers cut हुआ है क्योंकि उस चीज़ का यूज़ हम लोग कभी करते ही है कही ने कहीं पर हम करते ही है और यही है अगले सेशन में जब मैं सोशल साइंस का लेकर आऊंगा तो इसमें भी मैं आप लोग के साथ यही बाते डिसकस करूंगा so तब तक के लिए good luck all the best like करिये share करिये मेरे चैनल को मैं इसमें हमेशा नहीं नहीं बाते लेकर आता हूं very fairly बहुत ज्यादा इसके अंदर अंतर है नहीं बहुत ही आसान मामला है I am sure कि आप लोग इतना तो कर ही लेंगे so good luck all the best जाहा रहिए safe रहिए जय हिं जय भारत